सो हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी लोगों का EASYPREP पर एक बार फिर से। उम्मीद कर रहा हूं बच्चों आप सब लोगों की तैयारी बहुत ही बेहतरीन चल रही होगी। Polytechnic Entrance Exam की इस सीरीज के अंदर आज हम एक छोटा सा टॉपिक डिस्कस करने वाले हैं, जिसकी यदि हम लोग बात करें तो उस पर जो क्वेश्चन पूछे जा रहे हैं वो भले ही बहुत ज्यादा नहीं हो, पर उस टॉपिक का इन्वॉल्वमेंट बाकी बहुत सारे टॉपिक के अंदर बहुत ज्यादा है। यह है आपका वर्गमूल एवं घनमूल, स्क्वायर रूट, या फिर अगर हम लोग बात करें यहां पर क्यूब रूट, उसकी आज हम चर्चा करने वाले हैं। तो शुरू के 10 से 15 मिनट उसमें जो की पॉइंट्स है, वो पॉइंट्स जो हमारे लिए बहुत ज्यादा काम के हैं उनको हम जान लेते हैं। उसके बाद उससे जुड़े वो क्वेश्चंस जो हमें एग्जाम में पूछे जाते हैं उनके बारे में भी चर्चा करेंगे। एक चीज और मैं बता देता हूं, जो आपने एक और टॉपिक पढ़ा था जिसमें आपने चर्चा की थी घातांकों के नियम, लॉज ऑफ एक्सपोनेंट, उसको और इसको मिलाकर बहुत अच्छे क्वेश्चन डिजाइन किए जा सकते हैं, उस पर भी हम चर्चा करेंगे। लेकिन पहले जरूरी है हम वर्गमूल एवं घनमूल को अच्छे से समझ लें। एक बार सभी बच्चे कमेंट करके मुझे बता देंगे कि ऑडियो एंड वीडियो जो है वो बिल्कुल क्लियर है क्या। अगर ऑडियो एंड वीडियो बिल्कुल क्लियर है तो फिर आज के सेशन को हम लोग शुरू कर सकते हैं। तो फिर आज के इस, अ, सेशन को हम लोग शुरू करते हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूं आप सभी बच्चे, आप सभी बच्चे आज के इस सेशन को एंजॉय करने वाले हैं। देखिए, सबसे पहले यदि मैं बात करूं तो सर क्या टॉपिक आज हम डिस्कस करने वाले हैं, थोड़ा सा कंसंट्रेट करेंगे और मैं यकीन के साथ बोल रहा हूं यदि आपने कंसंट्रेट किया तो 101% आज की क्लास में आपको बहुत मजा आने वाला है। सर जो टॉपिक आज का हमारा है वो क्या है, वो है बच्चे वर्गमूल एवं घनमूल। सर अगर हम लोग बात करें इन्हें क्या बोला जाएगा, इन्हें बोला जाता है square root and cube root. देखिए बेटा, अगर हम बात करें वर्गमूल एवं घनमूल, इसे कैसे रिप्रेजेंट किया जाता है। जैसे मान लीजिए आपके पास में एक नंबर है जिसको हमने लिखा 4, अगर मुझे इसका वर्गमूल लेना है यानी स्क्वायर रूट लेना है, तो पहली चीज तो इसको लिखा जाएगा ऐसे, इसे हम बोलते हैं करनी। क्या बोलते हैं बेटा, करनी। तो हमने कहा सर इसको हमने बनाया ऐसे और यहां पर लिख देंगे 2, इसका मतलब होता है ये हो गया आपके पास में वर्गमूल जिसको हम बोलते हैं स्क्वायर रूट। इसको लिखा जा सकता है ऐसे 4 और इसकी घात में कितना आ रहा है 1/2। इसका मतलब क्या होता है 1/2। तो यदि मैं बात करूं यहां पर सर ये जो हमारे पास में 2 है, इसका, आ, ये जो 4 हमारे पास में, इसका मुझे वर्गमूल लेना है। तो पहले तो कैसे लिखा जाता है वो मैंने बता दिया, सभी बच्चे इस बात को जानते होंगे। सर अगर मैं बात करूं क्यूब रूट यानी कि घनमूल की अगर मैं चर्चा करूं तो उसे रिप्रेजेंट किया जाता है यहां पर 3 से। तो सर ये कैसे लिखा जाएगा, 8 और इसकी पावर में जाएगा 1/3। सर अगर यहां पर करनी के साइन के साथ एन लिखा हुआ आ जाए तो इसे बोला जाता है बेटा लेट्स सपोज कोई नंबर ए लिखा हुआ है तो इसे बोला जाएगा ए और इसकी पावर हो जाएगी, इसकी घात हो जाएगी वन बाय एन। इसे बोला जाता है एन व मूल। क्या बोलते हैं बेटा इसको? एन व मूल। So once again hello everyone, I hope मेरा ऑडियो एंड वीडियो बिल्कुल बेहतरीन जा रहा होगा और हर एक बात आपको समझ में आ रही होगी। तो आज के इस वीडियो का हमारा जो ऑब्जेक्टिव है कि हम क्या डिस्कस करना चाह रहे हैं सर आज, तो मैं बता देता हूं। आज हम इस स्क्वायर रूट को, जिसको आप वर्गमूल बोल रहे हैं, मैं लिख देता हूं यहां पर, आज हम लोग इस वर्गमूल को और इस घनमूल को शुरुआत के कुछ मिनटों में समझेंगे और उसके बाद में इससे जुड़ी प्रॉब्लम्स को भी सॉल्व करने वाले हैं। तो सभी बच्चे आखिरी तक वीडियो को जरूर देखिएगा। देखिए सर, अगर मुझे वर्गमूल या घनमूल फाइंड करना है तो इनको फाइंड करने का जो सबसे आसान तरीका होता है उसे बोला जाता है गुणनखंड विधि, फैक्टराइजेशन मेथड। कौन सा मेथड आप इस्तेमाल करने वाले हैं सर? मैं आज जो मेथड इस्तेमाल करके आपको बताऊंगा उसे बोला जाता है फैक्टराइजेशन, फैक्टराइजेशन मेथड। अगर मैं बात करूं फैक्टराइजेशन मेथड तो इसे बोला जाता है गुणनखंड विधि। ये गुणनखंड विधि बोलती है कि सर आपको जो भी नंबर दिया जा रहा है उसके आप फैक्टर्स, उसके गुणनखंड पता कीजिए पहले। यानी कि सर जैसे मुझे चार दिया गया है तो चार के गुणनखंड में कैसे निकालूंगा? दो से शुरू करना है और दो से इसमें भाग लगाना चालू कर दो। मैंने कहा सर दो का चार में भाग लगाऊंगा तो कितना आएगा? यहां पर टू, दो दूनी चार होता है तो यहां पर कितना आ जाएगा बेटा? फिर से टू। अब नंबर जो आ रहा है दो, इसमें किसका भाग करें? दो से शुरू करना है बेटा, दो से, ठीक है। और जितने भी अभाज्य संख्या है उसी से चेक किया जाता है। तो हमने कहा सर दो को फिर से दो से डिवाइड किया जा सकता है, यहां पर आ जाएगा एक। तो सर चार के गुणनखंड, चार के फैक्टर कौन कौन से हुए? दो गुणा दो, चार को ऐसा लिख सकते हैं, मैंने कहा लिख सकते हैं, ठीक है सर। जब हम फाइंड कर रहे हैं, जब हम फाइंड कर रहे हैं वर्गमूल, जब हम फाइंड कर रहे हैं वर्गमूल यानी कि स्क्वायर रूट, एक बात का ध्यान रखें कि सर वर्गमूल या स्क्वायर रूट जब हमें फाइंड करना होता है तो जो गुणनखंड किए जाते हैं उसमें दो दो के युग्म, दो दो के पेयर बनाए जाते हैं। तो क्या करना है सर आपको? Make pair of two. Two का मतलब ऐसा नहीं दो दो के, मतलब दो दो नंबर का पेयर बनाना होगा। दो दो के युग्म बनाओ। अगर आप ऐसा करते हो तो मैंने कहा सर इसमें एक ही पेयर बन रहा है दो, तो इसका मतलब बेटा चार का, चार का वर्गमूल कितना होगा? दो। जितने पेयर बनेंगे ना वो यहाँ पर लिखने होते हैं। सर इसको एक दूसरे तरीके से भी तो सोचा जा सकता है। मैंने कहा कैसे? अगर आप ये बोल रहे हो कि इस वर्गमूल का मतलब है चार की पावर एक बटे दो, मैंने कहा हाँ, तो सर चार क्या होता है? दो गुणा दो, तो चार को मैं क्या लिख सकता हूं? दो गुणा दो, और पावर कितना आ गया? एक बटे दो, तो सर ये दो की पावर दो हो जाएगा। मैंने कहा हो जाएगा। सर यहां पर कितना आएगा? वन बाई टू, तो सर यहां पर ये जो दो गुणा एक बटे दो होगा, तो सर देखो आंसर कितना आ गया दो। मैंने कहा हाँ एक ही बात है, एक ही बात है। जनरली हम लोग यहां पर क्या करने वाले हैं, इसके नोट्स के लिए बेटा आप देखो ऊपर एक Telegram Group है, उसको ज्वाइन कर लेना, उसमें नोट्स दे देंगे, आपको लिखने की जरूरत नहीं है। तो हमने कहा कि सर अगर मुझे स्क्वायर रूट या वर्गमूल बनाना है, स्क्वायर रूट या वर्गमूल बनाना है तो क्या करना पड़ेगा? ऐसे गुणनखंड करने होंगे। सर एक छोटा सा एग्जांपल और बता दो, एक छोटा सा एग्जांपल और बता दो। मैंने कहा जैसे मान लीजिए हमको किसी ने कहा सर क्या यही क्वेश्चन आएगा क्या? नहीं बेटा ये क्वेश्चन नहीं आएगा, मैं सिर्फ आपका थोड़ा सा बेसिक बना रहा हूं, फिर हम लोग अच्छे क्वेश्चन पर चलेंगे। सर एक सौ चौवालीस का स्क्वायर रूट वर्गमूल निकालो। मैंने कहा बेटा इसके गुणनखंड कर दो। क्या एक सौ चौवालीस दो से भाज्य है, दो से डिवाइड हो रहा है? मैंने कहा हो रहा है। कितना आ रहा है? सात एंड दो। अब मैंने कहा अब भी दो से हो रहा है, कितना आ रहा है? थर्टी सिक्स। अब मैंने कहा अब भी दो से हो रहा है, कितना आ रहा है? अट्ठारह। अब मैंने कहा अब भी दो से आ रहा है, कितना? नौ। अब, अब दो से नहीं हो रहा, दो से नहीं हो रहा तो तीन से चेक करो। सर तीन से हो रहा है? मैंने कहा हाँ। अब मैंने कहा सर अब भी तीन से हो रहा है। तो सर एक सौ चौवालीस को आपने कैसे लिखा? मैंने कहा एक सौ चौवालीस को मैंने लिखा, एक सौ चौवालीस को मैंने लिखा दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो, एक दो तीन चार, फिर तीन गुणा तीन। अब बनाओ पेयर, एक दो तीन। तो पहले पेयर में से किसी एक को ऊपर लिख दो, दूसरे में से किसी एक को ऊपर लिख दो, तीसरे में से किसी एक को ऊपर लिख दो, तो कितना आ गया? दो दूनी चार, चार तीन बारह। सर इसका आंसर हो जाएगा बारह। ये होती है गुणनखंड विधि। हमने कहा ठीक है सर। सर दूसरा तरीका, मैंने कहा दूसरा तरीका बहुत सिंपल है ना, एक सौ चौवालीस को ऐसा कैसा लिख दो, एक सॉरी हाँ दो गुणा दो गुणा दो गुणा दो गुणा तीन गुणा तीन, एक बटे दो। सर दो की पावर कितनी आ रही है? मैंने कहा दो की पावर आ रही है चार और तीन की पावर आ रही है दो, और ये हो गया एक बटे दो। एक बटे दो को इसके पास भी ले जाओ, इसके पास भी ले जाओ, तो दो चार गुणा एक बटे दो गुणा तीन, दो गुणा एक बटे दो कितना आ गया सर? यहां से तो आ रहा दो का स्क्वायर और यहां से आ रहा तीन, तो कितना आ गया बारह। दोनों तरीके बिल्कुल सही है, कोई दिक्कत नहीं है, पर जनरली हम लोग क्या करते हैं बेटा, गुणनखंड विधि को काम में लेते हैं। मेरे ख्याल से हर बच्चे को यह बात समझ में आ रही होगी कि कैसे स्क्वायर रूट फाइंड किया जाता है। एक बार बेटा कमेंट करके बता दो, एक बार कमेंट करके बता दो कि ये बात आपको समझ में आ गई। एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बता दो कि ये पॉइंट जो है ये आपको समझ में आ गया। <clears throat> मैं कोशिश कर रहा हूं कि हर एक छोटी से छोटी चीज आपको बता दूं जिससे कि इन फ्यूचर आपको कभी भी कोई दिक्कत ना हो। कमेंट कर देंगे एक बार सभी बच्चे। पीयूष, स्नेहा, किरण, मोहम्मद बताएंगे क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? मुझे ऐसा लगता है कि क्लियर है, कोई कोई समस्या इसके अंदर नहीं होनी चाहिए। हमने कहा ठीक है सर, जो स्क्वायर रूट है उसमें कोई दिक्कत नहीं आ रही है। अगर मान लीजिए हमें फाइंड करना है घनमूल, अगर हमें फाइंड करना है बेटा घनमूल, तो ये घनमूल कैसे निकालेंगे आप? मैंने कहा देखिए बेटा, जो घनमूल होता है यानी कि जो क्यूब रूट होता है, क्या होगा बेटा? क्यूब रूट। इसके लिए भी आप गुणनखंड विधि को इस्तेमाल कीजिए। इसके लिए भी आप क्या करेंगे बेटा? गुणनखंड विधि को इस्तेमाल करेंगे। हमने कहा क्या है गुणनखंड विधि? जैसे मान लीजिए आपको बोला गया है कि आठ का घनमूल निकालिए आप, तो आप सबसे पहले आठ के गुणनखंड यानी फैक्टर्स कर दीजिए। हमने कहा यह आ गया एट। टेलीग्राम लिंक जो होता है बेटा ऊपर देखिए चैट सेक्शन में ऊपर पिन किया हुआ एक मैसेज उसके अंदर है। तो सर इसको दो से डिवाइड करेंगे पहले तो चार आएगा, फिर दो से डिवाइड करेंगे तो फिर चार आएगा, फिर दो से डिवाइड करेंगे फिर दो आएगा और फिर एक आ जाएगा। मैंने कहा हाँ ठीक है। तो सर ये जो आठ आपको दिया गया है इस आठ को आप कैसे लिख सकते हैं? मैंने कहा दो गुणा दो गुणा दो। जब वर्गमूल लेना होता है तो दो दो के पेयर बनाने, जब घनमूल लेना है तो तीन तीन का पेयर बनाए। हमने कहा सर तीन तीन का पेयर बनाए यानी तीन तीन का युग्म बनाए, तो सर एक ही पेयर बन रहा है और वो है सिर्फ तीन का, मतलब दो दो का सिर्फ एक ही पेयर बन रहा है, तो आंसर कितना हो जाएगा सर? अगर आप ऐसे करोगे तो आंसर डायरेक्ट टू आ जाएगा। मैंने कहा सर और कोई तरीका है? बिल्कुल है। आठ को आप क्या लिख सकते हैं? दो गुणा दो गुणा दो, यहां एक बटे तीन। मैंने कहा दो की पावर तीन और उसकी पावर में एक बटे तीन, तो सर तीन से तीन कट जाएगा और आंसर कितना आ जाएगा? दो। तो ये घनमूल निकालने का तरीका हो गया और मुझे नहीं लगता किसी बच्चे को इसके अंदर कोई समस्या होनी चाहिए। एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बता देंगे, एक बार सभी बच्चे कमेंट करके बता देंगे कि यहां तक क्लियर हो गया क्या? मुझे लगता है कि यहां तक क्लियर हो जाना चाहिए, कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए यहां तक। अब अब यहां पर ये जो आपने वर्गमूल निकाला है या घनमूल निकाला है, इसके अंदर किसी बच्चे को कोई कंफ्यूजन नहीं है। लेकिन बात जो आती है कि सर क्या एग्जाम के अंदर यही बात पूछेगा वो कि वर्गमूल निकाल दो या घनमूल निकाल दो? मैंने कहा नहीं, <coughs> एग्जाम में यह बात तो नहीं पूछेगा ना। एग्जाम में इससे बेहतर क्वेश्चन पूछा जाएगा, और इससे अगर बेहतर क्वेश्चन पूछा जाएगा तो कैसे पूछा जाएगा? मैंने कहा उसके लिए आपको दो तीन चीजें ध्यान रखनी पड़ेगी। सबसे पहली चीज आपको यह पता होना चाहिए एक से लेकर तीस तक के जो वर्ग है या फिर जो स्क्वायर आप कर रहे हैं वो याद होने चाहिए। सर अगर दो का स्क्वायर चार है तो चार का वर्गमूल दो है। या तो आप वर्ग याद कर लो या फिर आप वर्गमूल याद कर लो। तो मैंने कहा सर वर्ग स्क्वायर याद कर लो। लगभग एक से लेकर बीस तक के आप क्यूब याद कर लो। ये याद करने की जरूरत है। सर ऐसा करने से क्या होगा, बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन होंगे बेटा जो आप बड़ी आसानी से कर लेंगे। मैं यहां पर आप लोगों के लिए इस पीडीएफ में ये लिखकर भी लाया हूं, लिखकर भी लाया हूं। आप लोग थोड़ा सा एक आइडिया यहां पर ले सकते हैं, आप थोड़ा सा एक आइडिया यहां पर ले सकते हैं कि सर अगर मैं बात करूं एक का स्क्वायर वन होता है, दो का चार होता है, ये विजिबल है ना, ये प्रॉपर विजिबल होना चाहिए मेरे ख्याल से। तो तीन का नौ है, चार का स्क्वायर सोलह है, पांच का स्क्वायर पच्चीस है, छह का स्क्वायर छत्तीस है, सात का स्क्वायर फोर्टी नाइन है, आठ का सिक्सटी फोर है, नौ का एट्टी वन है, <coughs> दस का सौ है, ग्यारह का एक सौ इक्कीस है, बारह का एक सौ चौवालीस है, तेरह का एक सौ उनसठ है, वन सिक्सटी नाइन है, चौदह का स्क्वायर वन नाइनटी सिक्स दिखाई दे रहा है यहां पर, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, टू ट्वेंटी फाइव है, सोलह का स्क्वायर दो सौ छप्पन, टू फिफ्टी सिक्स है, सत्रह का स्क्वायर टू एट्टी नाइन, दो सौ नवासी है, अट्ठारह का स्क्वायर तीन सौ चौबीस, थ्री ट्वेंटी फोर है, उन्नीस का स्क्वायर तीन सौ इकसठ, थ्री सिक्सटी वन है, बीस का स्क्वायर चार सौ, फोर डबल जीरो है। सर इक्कीस का स्क्वायर चार सौ इकतालीस, फोर फोर्टी वन है, बाईस का स्क्वायर चार सौ चौरासी, फोर एट्टी फोर है, तेईस का स्क्वायर फाइव ट्वेंटी नाइन, पांच सौ उनतीस है, चौबीस का स्क्वायर पांच सौ छिहत्तर, फाइव फिफ्टी, फाइव सेवेंटी सिक्स है, पच्चीस का छह सौ पच्चीस है, छब्बीस का छह सौ छिहत्तर है और सत्ताईस का सात सौ उनतीस है, अट्ठाईस का सात सौ चौरासी और उनतीस का आठ सौ इकतालीस और तीस का अगर आप देखेंगे तो नौ सौ है। सर ये लिखने से क्या फायदा हुआ? मैंने कहा यहां से बहुत सी काम की चीजें निकल कर आती है जिनको आप अच्छे से देखिए, एक एक बात आपको समझ में आएगी। सर पहली काम की बात, पहली काम की बात जो अगर आप ऑब्जर्व करेंगे तो आपको मजा आ जाएगा। हमने कहा क्या है सर वो पहले काम की बात? मैंने कहा पहले काम की बात यह है, पहले काम की बात यह है कि इनमें से कोई भी स्क्वायर, वो बेटा उसके लिए अलग से वीडियो बनाएंगे, यहां पर चर्चा नहीं कर पाएंगे ना। इनमें से कोई भी स्क्वायर अगर आप देख रहे हो, एक से लेकर तीस या आगे आप तीन सौ तक जाओ कोई दिक्कत नहीं है, किसी भी स्क्वायर का जो आखिरी अंक है उसमें आपको दो, तीन, देखो दो कहीं पर भी नहीं दिख रहा है, दो कहीं पर भी नहीं दिख रहा, तीन कहीं पर भी नहीं दिख रहा है, सात कहीं पर भी नहीं दिख रहा है और आठ कहीं पर भी नहीं दिख रहा है।
और सिंगल जीरो, अकेला जीरो कहीं पर भी नहीं दिख रहा है। सर ये बात बताने से क्या फायदा हुआ? मैंने कहा हो सकता है बेटा एग्जाम में छह छह सात सात अंकों की संख्या लिख दे, वो छह छह सात सात डिजिट का नंबर लिख दे और आपको बोले कि बताओ इस नंबर, इस नंबर का क्या मैं परफेक्ट स्क्वायर रूट ले सकता हूं, क्या यह नंबर एक परफेक्ट स्क्वायर है? तो वो कैसे जज किया जाएगा? आखिरी अंक को देखकर। मेरे सामने उन्होंने एक नंबर लिखा 178328, बोला सर क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है, क्या ये पूर्ण वर्ग है? मैं कहूँगा सर देखो आखिरी नंबर आ रहा 8 और किसी भी स्क्वायर में आखिरी नंबर 8 नहीं आता है, इसलिए मैं इस बात पे कॉन्फिडेंटली बोल सकता हूँ कि ये पूर्ण वर्ग नहीं है, ये पूर्ण वर्ग नहीं है। ये छोटी-छोटी ट्रिक्स इस तरह के क्वेश्चन को क्रैक करने में मदद करेगी। पहला तरीका क्या हुआ सर? वर्गमूल अगर लेना है तो पहला तरीका क्या होगा? <clears throat> मैंने कहा गुणनखंड विधि से कर लो, कुछ नहीं आता तो गुणनखंड विधि तो है ही है ना। लेकिन अगर आप स्मार्ट पढ़ के जाएँगे तो आप कहेंगे, आप कहेंगे कि सर हमारे पास में यहाँ पर, हमारे पास में यहाँ पर एक बड़ा अच्छा अप्रोच है। वो क्या अप्रोच है? किसी भी, किसी भी पूर्णांक का वर्ग के अंत में, अंत में ज-, आ, टू, टू, थ्री, सेवन, एट या फिर सिंगल जीरो, सिंगल जीरो नहीं आ रहा है। अर्थात यदि किसी संख्या के अंत में 2 3 7 8 या सिंगल जीरो आता है तो वह संख्या एक पूर्ण वर्ग नहीं होगी। सभी बच्चे कमेंट करेंगे बात समझ में आई? सर इसको english में भी लिख दो, हम english वाले भी बैठे हैं।
If the last digit, last digit of any number is 2 3 7 8 or single zero, then that number, that number, number will not be a perfect square. Sir पहली बात समझ में आ गई। ओके, मैंने कहा ठीक है। मैंने कहा जब मैं परफेक्ट स्क्वायर कर रहा हूँ तो मुझे क्या समझ में आ रहा है सर? यहाँ पर मुझे समझ में आ रहा है कि जो परफेक्ट स्क्वायर आया है उसमें ये विषम संख्या है ऑड, ये इवन है सम, odd even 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 odd even. मजेदार चीज देख रहे हो, मजेदार चीज देख रहे हो कि ऑड इवन ऑड इवन ही चल रहा है सर। तो मैंने कहा इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब क्या हुआ, इसका मतलब बेटा अब देखना, यदि ए एक पूर्णांक है, पूर्णांक है और उसका वर्ग सम संख्या है, सम संख्या है, तो ध्यान से सुनना, ए एक पूर्णांक है, उसका वर्ग सम संख्या है, जरा ध्यान से सुनना इस बात का, तो ए भी एक सम संख्या होगी। बेटा ये छोटी छोटी चीजें होती है जो वहाँ पर मामला कर देगी आपका गड़बड़। A is also an even number. हमने कहा ठीक है सर, ये तो सबको ही पता है। मैंने कहा कैसे? बोला देखो ना सर, 4 अगर, अगर ये सम है तो 2 भी तो सम हुआ ना। बोला हाँ। 16 अगर ये सम है तो ये भी तो सम हुआ ना सर, ये, ये अगर सम है तो ये भी तो सम हुआ ना। मैंने कहा हाँ यार बात तो सही है आपकी, बात तो आपकी सही है। हमने कहा ठीक सर कोई बात नहीं। अब सुनना, अब जो बात बताने जा रहा हूँ बहुत इंपॉर्टेंट है। A plus one एक विषम संख्या होगी, विषम संख्या होगी। A प्लस वन एक विषम सर ए सम तो ए प्लस वन तो विषम ही होगी ना, और ए प्लस वन का वर्ग एक विषम संख्या होगा। ए माइनस वन एक विषम संख्या होगी और ए माइनस वन का वर्ग भी एक विषम संख्या होगा। बहुत सी बार बेटा लिखा होता है कौन सा कथन सत्य है, which of the following statement is true, और यही गड़बड़ कर देते हैं एग्जाम में। सर क्या मतलब हुआ इसका, english में भी लिख देता हूं। A minus one is an odd number and square of a minus one is also an odd number. ठीक बोला सर, परफेक्ट, कोई दिक्कत नहीं है। सर थोड़ा सा फिर से समझाओ ना। मैंने कहा ए, ए कौन है? सम संख्या, यही तो हुआ। सर अगली स्लाइड पे बता दो प्रॉपर स्पेस लेके। मैंने कहा ध्यान से देखो, ए कौन है सर? मैंने कहा ए है बेटा सम संख्या, सम संख्या यानी कि इवन नंबर। तो सर इसका स्क्वायर कर दे, इसका क्या कर दिया आपने? स्क्वायर यानी कि वर्ग। तो सर ये क्या बन जाएगा? ए स्क्वायर। तो ए स्क्वायर कौन होगा सर? ये भी सम संख्या, ये भी सम संख्या, इवन नंबर। अब बेटा अगर ए आपके पास में एक इवन नंबर है तो इसके बाद वाला तो ऑड होगा ना। हाँ सर, इसके पहले वाला भी तो ऑड होगा ना। इसके बाद वाला कैसा होगा सर? इसके बाद वाला विषम होगा, विषम संख्या। अरे सम के बाद और सम के पहले विषम ही होता है, ऑड नंबर।
तो सर इसका स्क्वायर करूँगा, इसका स्क्वायर करूँगा, यानी कि इसका अगर वर्ग कर दूँगा मैं तो क्या आ जाएगा? ए प्लस वन का स्क्वायर। ये कैसा होगा सर? ये भी विषम संख्या, मतलब ऑड नंबर। बहुत बढ़िया सर। मैंने कहा फिर ये, बोला सर सेम, ये भी विषम संख्या, तो क्या बन जाएगा बेटा? Odd number. मैंने कहा सर इसका वर्ग और इसका स्क्वायर कर दूं तो, इसका वर्ग और इसका स्क्वायर कर दूं तो, मैंने कहा ये बन जाएगा ए माइनस वन का स्क्वायर, और ए माइनस वन का स्क्वायर भी क्या होगा बेटा? विषम संख्या, यानी कि ऑड नंबर। बोलेंगे सभी बच्चे, इज इट क्लियर? ये आपको क्लियर हो चुका है कॉन्सेप्ट? सभी बच्चे कमेंट कर देंगे, ये कॉन्सेप्ट जो है ये पूरे तरीके से क्लियर हो चुका है। बहुत बारीकी से मैंने एक एक चीज बता दी है। बहुत सी बार छोटे मोटे पॉइंट्स यहाँ से बन जाते हैं और मैं उम्मीद कर रहा हूं कि आप सभी बच्चे इस बात को समझ पा रहे हैं। आप सभी बच्चे इस बात को समझ लीजिए। सभी बच्चे इस बात को आप अच्छे से समझ लीजिए। सर अगर थोड़ा सा उल्टा कर दे, ए को सम की जगह ए को विषम ले ले तो, मैंने कहा उससे पहले वाला सम उसके बाद वाला सम, उससे पहले वाला सम और उसके बाद वाला भी सम, यही होगा ना? क्या मतलब सर समझ नहीं आया। अरे मैंने कहा अगर ए को आप, अगर बेटा ए को आप क्या बोल दोगे, विषम संख्या, विषम संख्या यानी कि ऑड नंबर, ऑड नंबर। तो इसका जब आप स्क्वायर करेंगे, यानी कि इसका अगर आप वर्ग करते हैं तो कौन मिलेगा, ए स्क्वायर। तो ये कौन हो जाएगा, दिस ऑल्सो विषम स्क्वायर, हाँ विषम संख्या, विषम, ये भी तो विषम संख्या होगी ना। बोला हाँ सर ऑड।
अब अगर आप इसके पहले और बाद की बात करें तो मैंने कहा इसके बाद जो आएगा ए प्लस वन और इसके पहले जो आएगा ए माइनस वन। तो आप देखो ना, ये तो सम ही होगा, ये सम संख्या, सम संख्या का मतलब हो गया इवन नंबर। सर ये आ गया हमारे पास में स्क्वायर यानी कि वर्ग, और वर्ग करेंगे तो ए प्लस वन का होल स्क्वायर, तो सम का स्क्वायर भी क्या बन जाएगा बेटा, सम संख्या, सम संख्या यानी कि इवन नंबर, इवन नंबर। उम्मीद कर रहे हैं सभी बच्चे बहुत अच्छे से समझ पा रहे हैं इसको। सर ए माइनस वन, मैंने कहा ए माइनस वन भी एक सम संख्या होगी, सम संख्या, सम संख्या का मतलब क्या हो गया सर, इवन नंबर। ठीक, अब देखो यहां से अगर हम लोग बात करें तो इसका जब हम लोग स्क्वायर करेंगे यानी वर्ग करेंगे तो क्या समझ में आएगा? मैंने कहा वही कहानी, ए माइनस वन का होल स्क्वायर, ये भी क्या बन जाएगा, एक सम संख्या यानी कि इवन नंबर। उम्मीद कर रहे हैं सभी बच्चों को इतनी बात समझ में आ गई होगी, इसमें कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा, सब एकदम परफेक्ट तरीके से मैंने यहां पर क्लियर कर दिया। तो सर ये जो कंसेप्ट मैं लिख रहा हूं सभी बच्चों को ये बहुत अच्छे तरीके से समझ में आ रहे होंगे। सर ये स्क्वायर रूट आपने बता दिए, मैंने कहा बिल्कुल बता दिए। अगर मैं घन की बात करूं, क्यूब की बात करूं, तो ये आ गया आपके पास में क्यूब। एक बार बताएं कि ये प्रॉपर विजिबल है कि नहीं है, ये प्रॉपर आप लोगों को विजिबल है कि नहीं है? मैं भी, आ, इसमें देख रहा हूं मोबाइल में, ये प्रॉपर विजिबल है कि नहीं है, एक बार कमेंट करके बताएं, तो मैं इसके ऊपर चर्चा करना स्टार्ट करता हूं। तो मैं इसके अब ऊपर चर्चा करना स्टार्ट करता हूं। क्या ये प्रॉपर दिखाई दे रहा है आप लोगों को? आई थिंक दिखाई दे रहा है, मेरे मोबाइल में तो दिख रहा है, नहीं भी दिखाई दे रहा तो ये चीजें आपको याद होनी चाहिए। क्या है सर ये? अह, ये इधर स्क्वायर है, ये तो क्यूब, क्यूब पर कॉन्सेंट्रेट करना है। वन का क्यूब वन, टू का क्यूब एट, थ्री का क्यूब ट्वेंटी सेवन, फोर का क्यूब सिक्सटी फोर, फाइव का क्यूब वन ट्वेंटी फाइव, सिक्स का क्यूब दो सौ सोलह, सेवन का क्यूब थ्री फोर्टी थ्री, एट का क्यूब पांच सौ बारह, नौ का क्यूब सात सौ उनतीस, दस का क्यूब एक हजार। कम से कम इतना याद रखना है। अच्छा काम करना चाहते हो तो ये भी याद रखो। क्या है सर? ग्यारह का क्यूब तेरह सौ इकतीस, बारह का क्यूब सत्रह अट्ठाईस, तेरह का क्यूब इक्कीस सत्तानवे, चौदह का क्यूब सत्ताईस चौवालीस। मतलब याद रख सको तो बेस्ट है, नहीं याद रखो, नहीं याद रख सको तो छोड़ दो, पर इतना तो कम से कम याद रखो।
पंद्रह का क्यूब तैंतीस पिछहत्तर, सोलह का क्यूब चालीस छियानवे, सत्रह का क्यूब उनपचास तेरह, अट्ठारह का क्यूब अट्ठावन बत्तीस, उन्नीस का क्यूब अड़सठ उनसठ, बीस का क्यूब आठ हजार। कम से कम इतना। और कोई बच्चे की मेमोरी अच्छी है वो चाहे तो इसको भी याद रख सकता है। देखो इसको याद रखने से थोड़ा तो एक्स्ट्रा बेनिफिट मिलेगा, और अगर याद नहीं भी करते हो तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं, इतना याद रखो भाई। एक से बीस कम से कम, अच्छे से अच्छा करना चाहो तो एक से तीस याद रख लो। यहां देखो एक से दस कम से कम, बेस्ट करना चाहते हो तो एक से बीस तक याद कर लो। ठीक है, याद है आप लोगों को ये सारी चीजें? अगर ये याद रहेगी तो इसका आपको बेनिफिट मिलेगा आगे, अगर याद रहेगी तो इसका आपको आगे बेनिफिट मिलेगा। चलिए मेरे ख्याल से ये सारी बातें क्लियर हो गई, किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए। अब मैं यहां से जो पॉइंट बताने जा रहा हूं उसको बड़ी बारीकी से समझिए। कभी कभार कभी कभार बेटा इसी वर्गमूल और घनमूल के अंदर हमें ऐसा बोल दिया जाता है कि एक संख्या है, एक संख्या है और वो संख्या पूर्ण वर्ग नहीं है, पूर्ण वर्ग नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो उसको किससे डिवाइड करे, उसको किससे डिवाइड करे या फिर किससे मल्टीप्लाई करे कि वो परफेक्ट स्क्वायर बन जाए, कि पूर्ण स्क्वायर बन जाए। तो मैंने कहा सर पहली चीज अगर हमसे पूछे किसका भाग दे, अच्छा सर इस संख्या के बारे में भी बता दो, संख्या जो है पूर्ण वर्ग नहीं है, ऐसी बात बोलेगा। और पूर्ण वर्ग को हमें क्या करना है, पूर्ण वर्ग जो नहीं है उसको हमें क्या करना है, पूर्ण वर्ग बनाना है। तो वो खुद से कहेगा कैसे बनाना है। उसने कहा यदि किसी संख्या से भाग देने के लिए बोला जाए, बोल रहा है किसी संख्या से भाग दो, तो उस संख्या का मान बताओ। तीस तक याद है, बहुत बढ़िया। बोल रहा उस संख्या का मान बताओ, तो हम कहेंगे सर सबसे पहले, सबसे पहले क्या करना है बेटा, गुणनखंड ज्ञात करें, गुणनखंड ज्ञात करें। english वाले फाइंड फैक्टर्स। ठीक सर, अब क्या करें सर, जब गुणनखंड ज्ञात करोगे तो ये पूर्ण वर्ग नहीं है, परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। अगर बच्चे परफेक्ट स्क्वायर नहीं है तो इसके अंदर दो दो के पेयर, दो दो का युग्म नहीं बनेगा। एक ऐसी संख्या मिलेगी जो अकेली होगी, और जो संख्या अकेली होती है उसी से इसको डिवाइड कर दो, परफेक्ट स्क्वायर बन जाएगा। जो अकेली संख्या हो उसी से, उसी से भाग देना है परफेक्ट स्क्वायर बनाने के लिए। अभी मैं एग्जांपल भी दूँगा। सर यदि गुणा करने को बोल दे तो सेम, जो अकेली संख्या हो उसी से गुणा करें। सर कैसे आएगा ये क्वेश्चन, समझ नहीं आ रही, ये बात समझ नहीं आई। मैंने कहा, मैंने कहा अभी सुनो सर, ये किसका जवाब बताया आपने? मैंने कहा ये मैंने बताया है अगर आपको परफेक्ट स्क्वायर बनाना है तो एक तरीका तो ये हो गया, हमने कहा ठीक है। एक तरीका ये हो गया, हमने कहा ठीक है। सर ये समझ नहीं आया, लेकिन आपने जो बात लिखी है ना ये मुझे थोड़ी थोड़ी डाइजेस्ट नहीं हो रही है। मैंने कहा डाइजेस्ट नहीं हो रही है तो अभी डाइजेस्ट करवाते हैं, अभी डाइजेस्ट करवाते हैं। देखो ये क्वेश्चन है जो पॉलिटेक्निक 2010 का क्वेश्चन है। सर क्या है ये क्वेश्चन? मैंने कहा पढ़िए क्वेश्चन को ध्यान से। What is, ये क्वेश्चन अभी विजिबल होगा? हाँ अब विजिबल हो गया होगा आप लोगों को। What is the smallest number that divides 985527 and it becomes a perfect square? Sir क्या ये परफेक्ट स्क्वायर है? मैंने कहा नहीं। सर कैसे पता चला आपको? मैंने कहा आखिरी में देखो 7 आ रहा है, अभी बताया था ना आखिरी में 7 नहीं आना चाहिए। बोला हाँ सर। ये बोल रहा है परफेक्ट है नहीं, परफेक्ट बनाना है। तो बोल रहा है सबसे छोटी संख्या वो कौन सी है जिससे इसको डिवाइड करूँ कि ये परफेक्ट स्क्वायर बन जाए। मैंने कहा सर गुणनखंड पता करो पहले। देखो हमने स्टार्ट किया 9 8 5 5 2 7। सर कॉमन सेंस ये बोल रहा है कि 2 से तो ये डिवाइड नहीं होगा क्योंकि आखिरी में विषम संख्या आ रही है। 3 से करके देखता हूं, 3 तिया, फिर आगे 3 दूनी 24, तो 3 अट्ठे 15, 3 सत्ते। सर ये तो 3 से भी नहीं हो रहा, किससे डिवाइड हो रहा है ये? सबसे पहले, सबसे पहले ये किससे डिवाइड हो रहा है? 2 से नहीं हो रहा, 3 से नहीं हो रहा, 5 से भी नहीं हो रहा, 7 से हो रहा है। 7 से मुझे लगता है 7 से भी नहीं हो रहा ये। अगर आप देखेंगे 3 से डिवाइड हो तो रहा है, नौ, नौ आठ पांच पांच दो सात, नौ आठ पांच पांच, तीन से हो तो रहा है। तीन एक, तीन तिया, तीन दूनी पच्चीस, तीन अट्ठे चौबीस, एक पंद्रह, तीन पंजे, ओके ओके ओके, तीन पंजे पंद्रह, फिर आ रहा है जीरो नौ, ऐसा कुछ आया होगा, ऐसा कुछ आया होगा। हमने कहा ठीक है सर। सर 3 से एक बार और डिवाइड हो जाएगा, आखिरी में 9 कुछ दिख रहा है। मैंने कहा तीन एकम जीरो, तीन नम सत्ताईस, तीन पंजे पंद्रह, जीरो तीन। सर 3 से और हो रहा है? मैंने कहा बिल्कुल हो रहा है। तीन तिया उन्नीस, तीन तिया नौ, एक गया उन्नीस, उन्नीस, तीन चिंग अट्ठारह, पंद्रह, तीन पंजे जीरो एक। अब किससे हो रहा है सर? अब किससे हो रहा है?
कमेंट कीजिए बेटा, कमेंट कीजिए, आप लोगों को भी मेरी मदद करनी है इसमें, ऐसा नहीं कि मैं अकेला ही सॉल्व करूँ। सर अभी फिर से तीन से हो सकता है कि एक बार चेक कर लो। मैंने कहा तीन एकम तीन दूनी तीन एकम बीस, तीन छिंग अट्ठारह, तीन सत्ते। अरे वाह सर। मैंने कहा और हो सकता है सर तीन से, तीन चौक बारह, तीन पंजे पंद्रह, नहीं अब नहीं हो रहा सर। तो कितनी बार हो गया? चार बार हो गया शायद ये तो तीन से चार बार हो गया सर। हमने कहा ठीक है सर, चार बार हो गया। अब अब अगर आप यहां पर एक चीज ध्यान से देखिए, मैंने कहा क्या सर, अगर किसी बच्चे को, अगर किसी बच्चे को पता है कि सर तेईस का घन कितना होता है तो वो तो एक ही बार में चला जाएगा, लेकिन जिस बच्चे को नहीं पता वो क्या करेगा, पहले दो से चेक करेगा, नहीं भाग जा रहा सर, तीन से नहीं जा रहा, पांच से नहीं जा रहा, सात से नहीं जा रहा, ग्यारह से नहीं जा रहा, तेरह से नहीं जा रहा, सत्रह से नहीं जा रहा, उन्नीस से नहीं जा रहा, अब तेईस से चेक करेंगे। अब तेईस से मैंने इसका भाग दिया, तो अब ये गणित थोड़ी सी खराब हो रही है, तो मैं एक बार कैलकुलेटर यूज कर लूं क्या, जल्दी से निपटा देते हैं, या फिर चलो मैं कर ही देता हूं, तो डिवाइड करके सिखा देता हूं तुमको। तेईस गुणा नौ, हाँ, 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 तीन दूनी छः, खे, फोर्टी सिक्स, नौ, बारह, पाँच, पाँच सौ उनतीस आ रहा होगा यहाँ पे, पाँच सौ उनतीस आ रहा होगा इससे डिवाइड करने पर। बोला सर उनतीस, पाँच सौ उनतीस आ रहा, तेईस, फिर एक बार और डिवाइड करोगे, एक बार और डिवाइड करोगे तो कितना आ जाएगा तेईस, फिर एक बार और तेईस से डिवाइड कर दो तो ये एक आ जाएगा। बड़ी खराब कैलकुलेशन हो गई, पर कोई बात नहीं। नौ आठ पांच पांच दो सात, इसको आप कैसे लिखेंगे, तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तेईस गुणा तेईस गुणा तेईस, ये फैक्टर्स गुणनखंड पता कर लिए। सर आपने तो स्क्वायर पढ़ाया था, ये तो क्यूब का क्वेश्चन आ गया। अरे बेटा सेम है, सेम है बच्चे, सेम है। ये स्क्वायर का सिखाया, अब देखो इसी में, अब देखो इसी में, इसी में देखो, अगर ये आपके पास में पूर्ण घन नहीं है तो इसे पूर्ण घन बनाना है, बनाना है। क्या कर रहे हो सर आप इसमें? Perfect square, perfect square, perfect cube बनाना है। मैंने कहा सर कैसे बनाएंगे? बोला सर अगर बोलता है किससे भाग देना है, तो आप क्या बोलेंगे? जो अकेली संख्या है, जो अकेली संख्या है उसी से, उसी से भाग दे। सर गुणा करने को बोला तो अगेन जो अकेली संख्या है उसी से गुणा करें। सर लेकिन इस लाइन का मतलब क्या है? इस लाइन का मतलब क्या है? अभी बता, अभी समझ में आएगा बेटा लाइन का मतलब क्या है, अभी समझ में आएगा लाइन का मतलब क्या है। सर मैंने कहा इसका क्यूब रूट लेना है, तो मैंने कहा देखो इसमें दो दो का नहीं, इसमें तीन तीन का पेयर बनेगा, तो ये तीन का बन गया, ये तीन का बन गया, ये तीन का और ये तीन का, अकेला कौन बचा? थ्री। तो बेटा अगर आप नौ आठ पांच पांच दो सात को तीन से भाग दे तो अब इसका जो जवाब आएगा वो आएगा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तेईस गुणा तेईस गुणा तेईस। ये तीन उड़ गया अब इसमें से, और ये देखो आपके पास में क्या बन रहा है, तीन तीन का पेयर बना लो। तो अगर आप इसका अब घनमूल लेंगे तो ये बन जाएगा तीन और ये आ जाएगा तेईस। किसका घनमूल है बेटा ये? नौ आठ पांच पांच दो सात बटे तीन, इसका घनमूल लिया आपने, इसका घनमूल ये आएगा सिक्सटी नाइन। तो सही जवाब क्या होगा बेटा? तीन। ये अपने आप में बहुत जबरदस्त क्वेश्चन होते हैं जिसमें बच्चे परेशान हो जाते हैं कि सर करना कैसे है, कुछ समझ नहीं आ रहा। सर मैंने कहा इस क्वेश्चन का पूरा पोस्टमार्टम कर देते हैं आज, पूरा कैसे? मैंने कहा नंबर क्या था, नंबर क्या था? नंबर था nine eight five five two seven, nine eight five five two seven. यदि मान लो, यदि मान लो वो बोल रहा है कि सर इसको क्या बनाना है, मैंने कहा इसको बनाना है, इसको बनाना है परफेक्ट क्यूब, यानी पूर्ण घन बनाना है। तो सबसे पहले चीज, अगर पूर्ण घन बनाना है तो सर सबसे छोटे किस नंबर से भाग करें? तो आपने कहा सर इसके गुणनखंड तो कर ही लिए ना, मैंने कहा तीन गुणा तीन गुणा तीन गुणा तीन, तेईस गुणा तेईस गुणा तेईस आ रहा है। तो देखो सर ये सात आ गया, ये सात आ गया, ये अकेला है, तो आप कहेंगे कि आपको यहां पर तीन से डिवाइड करना होगा तब ये पूर्ण घन बनेगा। मैंने कहा सर अगर वो बोले किससे मल्टीप्लाई करूं, किससे मल्टीप्लाई करूँ? तो मैंने कहा अकेला कौन है? तीन। अच्छा सर इसमें एक और तीन मल्टीप्लाई कर दूँ। मैंने कहा नहीं, जो अकेला है उसको दो बार मल्टीप्लाई करो। अगर वो अकेला है तो उसको दो बार मल्टीप्लाई करो, अगर वो पहले से दुकेला है, दो है, तो एक बार मल्टीप्लाई करो। ये थोड़ा सा कॉमन सेंस आपको यूज करना पड़ेगा क्यूब वाले टाइम पर। सर लिख दो, हमारे अंदर कॉमन सेंस तो है नहीं, हम भूल जाएँगे बाद में। मैंने कहा अभी लिख देता हूं। <clears throat> जब यहां पर, जब यहां पर चर्चा होगी तो जो अकेली संख्या है उसे गुणा करें। यदि संख्या एक बार है तो दो बार और गुणा करें। यदि संख्या दो बार है तो सिर्फ एक बार ही गुणा करें। सर समझ नहीं आई ये बात। अरे मैंने कहा देखो यहां पर यही तो मैं बता रहा हूं, यही पॉइंट तो मैं बता रहा हूं आपको कि यहां पर, यहां पर देखो ये तीन अकेला ही है ना। अगर तीन अकेला है तो आपको परफेक्ट अगर घन बनाना है तो इसके साथ दो और तीन होने चाहिए थे, इसलिए मैंने कहा कि संख्या अकेली है तो दो बार गुणा करो। तो सर किससे गुणा करूंगा? तीन गुणा तीन। संख्या अकेली थी इसलिए दो बार गुणा करना पड़ा। तो सर हमारा आंसर क्या होगा? नाइन। कमेंट करो एक बार जल्दी से। मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी, मेरे ख्याल से बात आपको समझ में आ गई होगी सर। लेकिन अगर मान लो इसको परफेक्ट स्क्वायर बनाना होता तो इसी क्वेश्चन को अगर परफेक्ट स्क्वायर यानी कि पूर्ण वर्ग बनाना होता तो क्या करते? मैंने कहा बेटा अगर पूर्ण वर्ग बनाना होता तो क्या करते? वही पेयरिंग करते वापस। कैसे करते सर पेयरिंग? मैंने कहा देखो ध्यान से, एक दो, ये तो बन गया सर, दो, ये अकेला बच गया इस बार तेईस। तो आप करते हैं अगर पूर्ण वर्ग बनाना है तो सर अगर कोई बोले मिनिमम किससे भाग दे तो मैं कहूंगा तेईस से भाग दे दो सर।
अगर कोई बोलता है किससे गुणा करूं, तो जब गुणा करना होता है ना, तो यहां पर देखो तेईस अकेला है तो तेईस से और गुणा कर दो। यहां दो बार या एक बार वाला पंगा नहीं है, लेकिन जब पूर्ण घन होता है तो वहां पर अगर आपको पूर्ण घन बनाना है तो एक संख्या तीन बार दिखनी चाहिए। इस वजह से मैंने कहा कि इसके अंदर तीन अकेला है तो दो तीन आपको मल्टीप्लाई करने पड़ते हैं। अगर इसके अंदर दो तीन पहले से दिख रहे हैं तो एक ही तीन आपको मल्टीप्लाई करना पड़ता है। तो बड़ा लॉजिकल और मतलब एक तरीके से कॉन्सेप्चुअल क्वेश्चन है, पर मुझे ऐसा लगता है कि आप लोग इस बात को समझ गए होंगे, कोई कंफ्यूजन इसके अंदर नहीं रहा होगा। आई होप आज की क्लास आप लोगों ने एंजॉय की होगी, पॉइंट जो आपको समझ में आ गया होगा, कोई कंफ्यूजन नहीं रहा होगा। अभी इसके अंदर कुछ चीजें और डिस्कस करनी है, वो हम कल की क्लास में डिस्कस करेंगे। कल की क्लास मतलब मैं आपको बता देता हूं, रोज EASYPREP यूट्यूब चैनल पे Polytechnic Entrance Exam की क्लासेस होती है। इन क्लासेस के अंदर आपको ये बताया, मतलब इन क्लासेस, ये क्लासेस कैसे चलती है मैं बता देता हूं। Monday, Wednesday and Friday maths चलेगा, ट्यूसडे उसके बाद में आपका आएगा थर्सडे, फिर आएगा सैटरडे, उस पर आपका केमिस्ट्री चलेगा। टॉपिक की समरी दी जाएगी, उसके बाद उस पर क्वेश्चंस करवाए जाएंगे जो कि आपके एग्जाम के लिए काफी हेल्पफुल रहने वाले हैं। इसके साथ मैं आपको दो तीन चीजें और बता देता हूं। वो बच्चे, आई होप ये कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया होगा। कल की क्लास में या नेक्स्ट क्लास में एक और एग्जांपल लेके इस बात को समझेंगे हम लोग। वो बच्चे जो Polytechnic Entrance Exam की तैयारी करना चाह रहे हैं उनको मैं बता देता हूं कि जो टेंथ के बाद में पॉलिटेक्निक एग्जाम की तैयारी करना चाह रहे हैं उनके लिए बेसिकली EASYPREP के ऊपर कोर्स ऑलरेडी चल रहा है। दस अप्रैल से ये कोर्स चालू हुआ है, जो सिर्फ तीन सौ निन्यानवे रुपये में दिया जा रहा है। लाइव चल रहा है कंप्लीट, सभी सब्जेक्ट लाइव चल रहे हैं, उनको बाद में आप रिकॉर्डेड भी देख सकते हैं तीन सौ निन्यानवे रुपये में। अगर मैं बात करूं ट्वेल्थ के बाद जो बच्चे Polytechnic Entrance Exam की तैयारी करने जा रहे हैं तो उनको मैं बता देता हूं कि वो जाके DCECE सर्च करें, उनका कोर्स वहां पर आ जाएगा, जो सिर्फ चार सौ निन्यानवे रुपये में दिया जा रहा है। कंप्लीट क्लासेस करवाई जा रही है जिसमें लाइव प्रैक्टिस भी करवाई जाएगी और आप जाके वहां पर डेमो क्लासेस भी देख सकते हैं। करना क्या है सर उसके लिए? उसके लिए हम जो डिस्क्रिप्शन में EASYPREP एप्लीकेशन का लिंक दिया गया वहां से एप्लीकेशन को डाउनलोड करो, स्टोर पे जाओ, दसवीं के बाद कर रहे हो तो DCECE सर्च कर लो, ट्वेल्थ के बाद कर रहे हो तो DECE सर्च करो, आपको मिल जाएगा। फिर भी अगर कोई कंफ्यूजन रहता है बेटा तो आप हमारे हेल्पलाइन नंबर पर भी कॉल कर सकते हो, seven zero one four six three nine three one eight. जो भी आज पढ़ाया है इसकी पीडीएफ अगर आपको चाहिए तो आप क्या कीजिए, जो चैट में आपको टेलीग्राम लिंक दिखाई दे रहा है उस पर क्लिक कीजिए, टेलीग्राम में जुड़ जाइए, वहां पर ये पीडीएफ आपको मिल जाएगी। ठीक है, थैंक यू सो मच, बने रहिए EASYPREP यूट्यूब चैनल पर।